हाय फ्रेंड्स, मैं Sarika, welcome back to my channel. Friends, यहाँ पर रेन लिली के मैंने बल्ब ग्रो किए थे, आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी ग्रोथ ले चुका है और इसमें फ्लावर भी खिला हुआ है। तो फ्लावरिंग इसमें स्टार्ट हो जाती है और बारिश के टाइम पे तो इतनी अच्छी फ्लावरिंग होती है कि बहुत अच्छा लगता है देखने पर। तो आप चाहे तो अभी भी रेन लिली के बल्ब ग्रो कर सकते हैं, कई कलर में ये मिल जाएँगे आपको। यहाँ देखिए कोलियस। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने Garden में 3-in-1 तरीके किस तरह से अपना सकते हैं जिससे आपके Garden में कई यूज़फुल चीज़ें हो जाएंगी एक साथ और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं वीडियो और आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को। तो फ्रेंड्स, आपके घर में कुछ वेस्ट सामान पड़ा होता है, जैसे कि मटका है, कोई डब्बा है, तो आप उनका यूज़ कर सकते हैं Garden में। तो ये देखिए, मैंने एक मटका ले लिया है और इसमें बीच से होल कर दिया है, देख सकते हैं, ताकि पानी अच्छे से निकल जाए। ड्रेनेज होल अच्छा होना चाहिए, इसलिए मैंने एक ड्रेनेज होल बना दिया है इसमें। तो फ्रेंड्स, घर में मटके पड़े होते हैं, यूज़ नहीं होते, तो हम इसे पलट पलटा के ऐसे रख देते हैं। तो इससे अच्छा क्यों ना अपने Garden में इसको यूज़ कर लिया जाए, इसीलिए इस तरह के मटकों का यूज़ आप कर सकते हैं। तो मैंने भी एक मटका ले लिया है और इसके बाद यहाँ पर आप देखिए, कुछ यहाँ पर किचन वेस्ट है मेरे पास, जिस जो कि सूख गया है, यहाँ आप देख सक, देख सकते हैं। तो कुछ तो सूखी पत्तियाँ हैं, ये सूखी पत्तियाँ हैं जो कि हम जब Garden में वर्क करते हैं तो बहुत सारी सूखी पत्तियाँ निकल आती हैं, कुछ कटिंग्स वगैरह निकल आती हैं, तो उसको भी मैंने कलेक्ट कर लिया था। साथ ही इसमें कुछ सूखी नीम की पत्तियाँ भी हैं जो कि बहुत फ़ायदा करती हैं प्लांट्स के लिए। और यहाँ देखिए किचन वेस्ट है, जैसे कि सब्जियों के छिलके हैं, तो उनको भी मैंने एक टुकनी में इकट्ठा करके रखा था। जो इसमें से जो वाटर था वो सारा सूख गया है सब्जियों का, तो इस तरह से इकट्ठा कर लिया है। साथ में जो चाय पत्ती होती है उनको भी धो धो करके इसमें ही मैं ऐड करती गई। तो ये हमारा किचन वेस्ट हो गया है और कुछ सूखी पत्तियाँ। अब उनको हम क्या करेंगे, इस मटके में हम डाल देंगे, क्योंकि वैसे ही हम क्या करते हैं, झाड़ू लगा करके सारा कचरा अक्सर फेंक दिया जाता है, लेकिन मैं क्या करती हूँ, उनको संभाल के रखती हूँ, भले ही किसी डब्बे में डाल के रख दूँ या किसी भी चीज़ में डाल के रख दूँ। अब यहाँ पर देखिए कि जो होल है इस मटके का, उसमें मैंने कुछ टुकड़े डाल दिए हैं। आप चाहे तो गिट्टी पत्थर भी डाल सकते हैं नीचे। इसके बाद ताकि ये ड्रेनेज होल जो हो वो कवर हो जाए, ऊपर से मिट्टी बह के नीचे ना जा पाए, इसलिए हमने इसे कवर कर लिया है। अब इसके बाद जो बड़े मटेरियल होते हैं, जैसे कि सूखी पत्तियां हैं और कुछ ब्रांचेस होती हैं जो सूख जाती हैं, तो उनको हम इन टुकड़ों के ऊपर जमा देंगे। ये देखिए इस तरह से।
तो पहले मैंने मोटे मोटे टुकड़े लिए हुए हैं जो हमारे वेस्ट मटेरियल हैं उनके। तो सूखी पत्तियाँ हैं इसमें। नीम की भी पत्ती मैंने मिक्स कर दी है इसी के साथ, क्योंकि नीम की पत्ती जो होती है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है प्लांट्स के मिट्टी में। अगर आप मिला देते हैं नीम की पत्तियाँ तो ये फंगस से बचाती हैं प्लांट्स को। तो मैंने इसमें नीम की सूखी पत्तियाँ भी ऐड करी हैं। तो ये देखिए मोटे मोटे हमने जो वेस्ट मटेरियल है उनको पहले डाल दिया है इस तरह से। अब इसके बाद हम इसमें कवर कर देंगे मिट्टी से। तो इसके ऊपर हम मिट्टी डाल रहे हैं। तो ये आप कोई भी Garden सॉइल आप डाल सकते हैं या किसी भी गमले की मिट्टी आप इसके ऊपर डाल सकते हैं, जो कि पूरी अच्छे से कवर कर देना है आपको। अब देखिए मटके के नीचे बेस नहीं होता तो <laughs> ये इधर उधर होता है, लेकिन आप इसे, इसके नीचे कोई बेस बना सकते हैं या कोई ढक्कन हो, कोई डब्बा हो या कोई गमला हो, उसके ऊपर आप इसे रख सकते हैं। तो और आप जब भी सॉइल डालते हैं थोड़ा सा इसे दबा दीजिए। अब इसके बाद सॉइल के बाद फिर से मैंने दूसरी लेयर अपने वेस्ट मटेरियल की डाली है। ये देखिए फिर से हम डाल रहे हैं। अब ये पत्तियाँ जो सूखी पत्तियाँ होती हैं, किचन वेस्ट होता है, ये बहुत जल्दी दब जाता है, इसीलिए इनको अच्छे से दबाते जाएंगे। और कुछ यहाँ पर तो चाय पत्ती की पत्ती भी है सूखी हुई जो जो मैंने इसमें डाल दी थी, तो वो सारा मैंने मिक्स कर दिया है और उनको ही इसके ऊपर हम डाल देते हैं। तो एक लेयर पूरी बना लेना है मिट्टी के ऊपर से इनकी अच्छे से, और फिर उनको दबा देना है। और इसके बाद आप इसके ऊपर फिर से हम एक मिट्टी की लेयर डाल देंगे। तो ये देखिए ऐसे ही आपको डालना है। और फ्रेंड्स इसमें क्या होता है कि ये देखिए केले का छिलका भी डाल दिया है। इससे क्या होता है कि फ्रेंड्स कंपोस्ट भी आपका तैयार होता जाएगा। तो अब इसके ऊपर से फिर से हम मिट्टी डालेंगे। ये देखिए इसको दबा दिया है। अब इसके ऊपर आप दबा दबा करके फिर से एक मिट्टी के लेयर डालिए, फिर से आप अपना किचन वेस्ट मटेरियल डालिए, फिर से मिट्टी के लेयर डालिए। इस तरह से करके अगर आपका पॉट बड़ा है तो फिर आपको थोड़ा ज़्यादा मटेरियल लगेगा। तो ये देखिए मैंने पूरा भर दिया है। इससे अब क्या होगा कि आपके पास अगर मिट्टी कम होती है तो आप किचन वेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। इसके नीचे मैंने बेस के लिए एक डब्बा रख दिया है ताकि हमारा मटका यहाँ वहाँ हिले नहीं। तो ये देखिए मिट्टी कम होती है तो ये तरीका बहुत अच्छा होता है। आप इस तरह से आप गमले को भर सकते हैं, कम मिट्टी में भी आपका गमला पूरी तरह से ऐसा भर जाएगा। दूसरा यहाँ पर आप देखिए मैंने मनी प्लांट लिया है इसमें लगाने के लिए, जो कि पहले से ही रूटिंग हुई हुई है इसमें, क्योंकि इसको मैंने पानी में ग्रो किया था तो पानी में रूटिंग हो चुकी थी। अब इसको हम इसमें लगा देंगे। तो ये देखिए हमारा मनी प्लांट इस पॉट में लगकर तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स 3-in-1 तरीका हमने सिर्फ एक पॉट में अपना लिया है। एक तो हमारा पहला मटका यूज़ हो गया जो कि वेस्ट था, दूसरा किचन वेस्ट यूज़ हो गया हमारी सॉइल में, और तीसरा हमने एक प्लांट इसमें ग्रो कर दिया। तो इस तरह से आप बहुत अच्छे से 3-in-1 तरीका अपना सकते हैं अपने Gardening में, या कहें कि 3-in-1 हैक यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी सॉइल तैयार हो चुकी है इस पॉट में, जो कि धीरे-धीरे कंपोस्ट बन जाएगी और आपके प्लांट को भी बहुत सारा न्यूट्रिशन देगी। तो इस तरह से आप भी अपने घर में इसका यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आप किचन वेस्ट लेते हैं तो उसका मॉइस्चर आप सुखा कर रखिए, उसके बाद ही पॉट में डालिए। तो बस फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Bye bye.